अब दिश्रक नमश्कार फ्रेंज मैं हूं आपका मित्र आपका सखा आपका फ्रेंड कमल रंदल और मैं आप सभी दर्शकों का हाढ़ी का भीने नंदन करता हूं वास्तु की बात कमल लंदलाल के साथ सिर्फ एस्टो तक पर इसलिए एस्टो तक को लाइक कीज़े सब्सक्राइब कीज़े शेर कीज़े हमारे वीडियो यूट्यूब और फेस्बूक पर किके एस्टो तक एक ऐसा मंच है जो आपके जीवन को सरल सुगम और सफल बनाने का प्रयास निरंतर जारी रखता है तो चलिए अब खास टॉपिक पर आते हैं दुनिया का सबसे खूबसूरत चित्र कहीं करना दे आपके जीवन को बरबात कैसा हो सकता है जी हाँ ऐसा हो सकता है क्या है इस दुनिया की सबसे खूबसूरत तस्वीर वंडर ऑफ दे वर्ल्ट हमारे भारत में ह क्या आप जानते हैं कि ताज महल कभी भी कंप्लीट नहीं हो पाया है कुछ लोग इसे श्राप से जोडते हैं कुछ लोग इसे वास्तु दोश से भी जोडते हैं आप शायद ही समझ पाएंगे कि ताज महल का चुत्र लगाने से या ताज महल में विजिट करना स्पेशली पूनिमा और अमावस्या जैसे दिनों पर मना किया जाता है उसके पीछे कारण है लूनियसी व्यक्ति लूनियटिक हो जाता है और इसी चीज़ को मून मैडनेस भी कहा गया है क्या है मून मैडनेस मून मैडनेस एक ऐसी बिमारी है जिसमें यहां तो व्यक्ति बहुत जादा संजटिव हो जाता है यहां व्यक्ति बहुत जादा इमोशनल हो जाता है बहुत सारे वास्तूवित ताज महल के चित्र को या ताज महल के मौनियुमेंट को घर में रखना बहुत अशुब मानते हैं हाला की यह वन्डर आफ दॉ वर्ल है हमारे भारत की शान है लेकिन इसे भारत की शान ही रहने दिजे अपने गर में से प्रवेश्म पर आईए और ना ही इसे किसी को गिफ्ट दीजे क्यों कि कुलों इलाके यह एक मकबरा है याणी कि मृत्यु का घर है यहां पर कब्रें हैं जहां पर लोग दफन किये गए हैं। उसका प्रतीक अपने घर में रखना बेहद अशुब माना गया है वास्तू शास्त्र के अकॉर्डिंग लिए। तस्वीरों के रंग या मॉनुमेंट्स के रंग जैसे आप चाइना क्लेव अगरा का जो भी मॉनुमेंट्स ताजमेल का घर लेकर आते हैं यह आपके मन और भागे पर बहुत गहरा सा डालते हैं। कभी आप इसे अपने वेड्रूम में रख लेते हैं, कभी शोकेज में रख लेते हैं, कभी इसे ड्रॉइंग डोम में रख लेते हैं, जिसे हम अंत्यति कक्ष भी कहते हैं। ये नेगेटिव तस्वीरें आपके जीवन में उथल-बुथल मचा देती हैं। जैसे सनातन धर्म में शम्शान में जाने के बाद में नहाना बहुत आवशक है। तो आप ये समझे कि आपने किसी की कब्र को आपने घर में ही लगा रखा है। ये वास्तु के अनुसार बिल्कुल भी ठीक नहीं होता। क्या होता है? हम बताते हैं इसके बाद में। सबसे पहले बात व्यक्ति का चंद्रमा ताज महल की पिक्चर या उसका मॉनुमेंट लगाने से खराब हो जाता है। नमबर दू, ताज महल को घर में लगाने से चंद्रमा तमजोर हो जाता है। जिसके सीधे वास्तु दोश आपके घर के नॉर्थ बेस्ट सेग्मेंट पर पड़ते हैं। आपके घर में सीलन स्टार्ट हो जाती है। घर में नमी बहुत रहने लगती है। इसकी वजह से रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम और अस्थमा जैसी प्रॉब्लम्स आ जाती है। साथ बसाथ के अंडर आपका जो जुडावा धन हैं जहां का चंदरमा लॉजिस्टिक कारक है कालपुर सिध्धान्त के नुसार वो धीरे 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 खतम होना शुरू हो जाता है। साथ बसाथ के अंदर एक और प्रॉब्लम होती है वो होती है यूनियस है यानि कि आपको सैकालोजिकल इशूस आने शुरू हो जाते हैं और इसका सबसे बुरा प्रभाव घर की महिलाओं पर पड़ता है जिन घरों में भी अगर ताजमहल के चित्र या उसके मॉनिमेंट उनका मासिक धर्म का चक्र जो है वो बिगड़ना शुरू हो जाता है उसके पीछे बहुत सारे रीजन और भी है और उसका सबसे बड़ा रीजन यह है कि जब चंद्रमा खराब होना शुरू करता है तो हमारे वाडी में उपस्तेत 80% वाटर को भी इफेक्ट कर रहा होता है सबसे ज़ादा हमारी psychological health खराब होती है हमारा जुड़ावा धन खराब होता है साथ बसाथ के अंदर specially female वर्ग जो है क्योंकि चंद्रमा खुद एक स्त्रीग रहे है तो इसलिए चंद्रमा सबसे ज़ादा female वर्ग को परेशान करता है और उसके साथ-साथ एक बहुत बड़ ढी प्राब्लम और जनरेट होती है और उसलिए होती है कि घर में एक दूसरे पर अविश्वास आजाता है फ़्याराइड इसनी एक दूसरे पर विश्वाश नहीं कर पाते और ऐसे घरों के अंदर प्रेम की कमी आना शुरूर जाती है जिसकी वज़े से बाहरी दुनिया में व्यक्ति प्रेम ढूंडना शुरू करता है हाला कि इसे प्रेम का प्रतीक माना गया है लेकिन क्योंकि एक मकबरा है ताज के ना दें अगर आपके घर में ताज महल की कोई पिक्चर रखी वी है तो उसे आप हटा दें या उसे स्टोर रूम में आप शुपा के रखते हैं अगर आपने बहुत खुबस्वरत सा ताज महल का मॉनुमेंट बहुत महंगा ताज महल का मॉनुमेंट खरीदा हुआ है त तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो जन्रेट होगी, वो आपके रिष्टों में जन्रेट हो जाएगी, आपके सेकोलोजिकल हेल्थ में जन्रेट हो जाएगी, जिसके कारण आपके जीवन में बहुत सारे सेकोलोजिकल इशुस आएंगे, धन आप नहीं बचा पाएंगे, घर म प्रॉब्लम्स आपकी सेकॉलोजी पर आएगी आपके घर में जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं उनके पढ़ाई में भी कॉंसेंट्रेशन पावर कम हो जाएगी इसलिए हाला की दुनिया की बहुत खूसरत चीज है बे इंतहा खूसरत है ताज महल लेकिन ताज महल को देखें महा जाएं इंजॉय करें लेकिन ताज महल की पिक्चर को या उसके मॉनिमेंट को अपने घर परिवार में जगय ना दे क्योंकि ताज महल का चित्र या उसका मॉनिमेंट आपके एंटायर जीवन को वरबाद कर सकता है और एक बहुत इंपोर्टन चीज जहां पर भी मकबरों का इस्तमाल होता है वो जगह मृत्यतुल कष्ट देती है और उसका सीधा कनेक्शन क्योंकि ताज महल वाइट है संग चंद्रमा मृत्यतुल कष्ट देता है कि उसका संबंद जो है वह आठमें भाव से क्रियेट हो जाता है यानि कि मंगल से को रिलेशन्शिप हो जाता है कालपुरु सिध्धान्त के नुसा चंद्रमा चौथे भाव का स्वामी है आठमें भाव का स्वामी से जब वो अता है तब मृझ्ट तुल्यक कश्ट देता है और ऐसे घरों में जहाँ पर ताजमेहल के पिक्ट्रस लगाए जाते हैं या ताजमेहल कर मॉनिमेंट्स रखे जाते हैं वहां पर व्यभारिक संबन्थ पति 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 बीच के संबन्थ बच्चों के संबन्थ खराब होना आज के लिए बस इतना ही कल आप से फिर मुलाकात होगी वास्तो की बात कमल लंदलाल के साथ में तब तक देखते रहें एस्टो तक और अपने मित्र अपने सखा अपने फ्रेंड कमल लंदलाल को इजाज़त दीजे नमस्कार